स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। फाइनली आज हम लोग लास्ट पार्ट में हैं employability skills first year and एक वर्षीय ट्रेड के लिए। तो अभी तक आपने 10 पार्ट देख लिए होंगे, नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर देखिएगा। सारे क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में हमने आपके लिए प्रिपेयर किए हैं। एंड इस पार्ट में एक स्पेशल क्वेश्चन है, स्पेशल मीन्स है तो भारत स्किल एंड निमी का ही, लेकिन अभी तक आप उसको गलत पढ़ते हैं, उसका गलत आंसर टिक करते या देखते आए हैं, उसे भी हम लोग यहाँ समझ के सही करेंगे। सभी पार्ट की तरह इस पार्ट में भी लास्ट का क्वेश्चन आपको आंसर करना है, जो कि एक बोनस क्वेश्चन है, जो कि हमने रखा है प्रीवियस पार्ट से। जिसका भी आंसर सही होगा हम उस पर लाइक और अप्लाई जरूर करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कीजिएगा। अभी भी 70% व्यूअर्स ऐसे हैं जो वीडियोस तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो कर लीजिए। एंड वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है, ऐसी वीडियोज़ बनाने में आपके लिए कम से कम मेरी घंटे से 2 घंटे की मेहनत लगती है, तो अगर वीडियो थोड़ी भी आपको पसंद आती है तो आप लोग इस पर लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा एंड साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। अभी तक हम लोग जो क्वेश्चन कर चुके हैं 174 तक कर चुके हैं पार्ट, अ, 10 तक। आज हम लोग यहाँ 175 से करेंगे एंड आपका ये लास्ट पार्ट है। और यहाँ पे मैं आपसे, अ, वादा कर सकता हूँ या प्रॉमिस कर सकता हूँ आपको कि अगर आप ये 11 पार्ट देख लेते हैं तो आने वाले एग्जाम में आप 25 क्वेश्चन जो आएंगे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के, आप पूरे 25 सही कर लेंगे, यानी आप 50 नंबर्स आसानी से लेके आ जाएंगे। देखिए ट्रेड थ्योरी का पूरा जो सीबीटी एग्जाम है, trade theory, workshop calculation, employability skill मिला के पचास, एक सौ पचास नंबर का है, जिसमें 50 नंबर का वेटेज एम्प्लॉयबिलिटी स्किल रखता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद आपका workshop calculation and science first year का हम यहाँ पे शुरू करवा देंगे। पहला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Fishbone chart is also called as, fishbone chart को और किस रूप में कहा जाता है? कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम यानी कारण और प्रभाव आरेख, स्कैटर डायग्राम तितर बितर चित्र, कंट्रोल चार्ट यानी नियंत्रण चार्ट या हिस्टोग्राम। देखिए फिशबोन चार्ट को हम कहते हैं कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम। ये कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम जो है किस लिए यूज होता है, पहले यहाँ देख लीजिए कैसा दिखता है ये, क्यों इसे फिशबोन कहते हैं। ठीक है, ये इस तरह से ये फिशबोन टाइप का आपको दिखता है, इसलिए इसे फिशबोन चार्ट कहते हैं। इसे हम जो है आ, कोई प्रॉब्लम अगर हो रही, किस कारण से हो रही है, उसका प्रभाव क्या है, उसको यहाँ हम जानने के लिए करते हैं। कोई भी चीज़ अगर मैन्युफैक्चर हो रहा है, वहाँ पे मैन, मशीन, मटेरियल और मेथड, ये चार चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो इसमें हम एनालाइज करते हैं कि अगर प्रॉब्लम आ रही है किसी प्रोडक्ट में तो गलती कहाँ से हो रही है, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से या यहाँ से। ठीक है, अगर मेथड में प्रॉब्लम है तो मेथड चेंज करेंगे, मटेरियल प्रॉब्लम तो उसको चेंज करेंगे, अगर आदमी ही काम नहीं कर पा रहा तो उसको बदलेंगे, मशीन अगर फॉल्टी है तो उसे चेंज करेंगे। इस टाइप का ये डायग्राम यहाँ पे हमें बताता है। ये क्वालिटी कंट्रोल, आपका जो क्वालिटी कंट्रोल चैप्टर है, क्वालिटी टूल्स, वो चैप्टर यहाँ पे आपका चल रहा है, जो कि लास्ट चैप्टर है आपका।
समझ में आ गया होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है 176, इसमें in PDCA cycle P stands for. PDCA cycle में पी का अर्थ है प्रोसेस, प्लान, प्रॉब्लम या प्रोसीजर। तो पीडीसीए साइकिल क्या होती है? पी का अर्थ है पहले तो प्लान। अब पूरी पीडीसीए साइकिल हम लोग देखेंगे क्या होती है। तो पीडीसीए साइकिल आपकी ये है, plan, do, check and act. Plan मतलब क्या होता है? किसी काम को आप पहले प्लान करेंगे, डू मीन्स उसको आप परफॉर्म करेंगे, चेक मीन्स उस काम को आप करते टाइम बीच में उसे मॉनिटर करते रहेंगे, कहीं आप किसी स्टेप में गलती तो नहीं कर रहे, एंड एक्ट, जब उसका फाइनल एक रिजल्ट आ जाएगा तो उसमें आप देखेंगे क्या क्या कमियां रह गई, क्या और उसमें इम्प्रूव कर सकते हैं आप, उसके अकॉर्डिंग आप आगे एक्ट करेंगे, फिर से प्लान बनाएंगे, एंड इस तरह से ये साइकिल चलती रहती है। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर है। पी मतलब क्या हो गया? प्लान, डी मतलब डू, सी मतलब चेक, ए मतलब एक्ट। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The expansion of Q M S is, Q M S का विस्तार है quality management standard, quality measurement standard, quality measurement system या क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम। तो क्यू एम एस का विस्तार होता है quality management system, quality management system. आ गया फिर से ये क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है बहुत ये question. The PDCA means, PDCA का अर्थ क्या है? अभी हमने आपको बताया था क्या है, प्लान, डू, चेक, एक्ट। क्या है? Plan, do, check and act. इस तरह से डायग्राम भी आपने देखा रहा होगा प्लान, डू, चेक, एक्ट का। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Total number of popular quality tools are, लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या। देखिए कुल संख्या कितनी ये बता देना आसान है, लेकिन यहाँ पे हम आपको वो जो कुल संख्या उनके नाम भी बताने वाले हैं पहले। तो सबसे पहले देखते हैं टोटल जो क्वालिटी टूल हैं कितने होते हैं। टोटल होते हैं सेवन, सेवन क्यूसी टूल्स होते हैं। क्या क्या है? पहला है चेक सीट यानी चेकलिस्ट या चेक सीट, देन आता है फिशबोर्ड डायग्राम, फिर आता है आपका हिस्टोग्राम, फिर आपका आता है परेटो चार्ट, फिर control chart, scatter diagram and stratification. ठीक है, क्या है? स्ट्रेटिफिकेशन। ये आपके टोटल कितने हो गए? सात हो गए। यही आपके सात क्वालिटी टूल्स हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सेवन, ऑप्शन सी सेवन आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 180 है, what does SERI stands for. सेरी का क्या अर्थ है? देखिए ये सब जापानीज वर्ड हैं, जो आपका फाइव एस होता है उसी में से पहला वर्ड है सेरी। यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, sorting out, self discipline, standardisation या सिस्टमेटिक अरेंजमेंट यानी व्यवस्थित व्यवस्था। तो सेरी का मतलब होता है यहाँ पे सॉर्टिंग आउट। ये पांच एस हैं, पहले इनको आप देख लीजिए, फिर आप कोई भी एस आएगा आप बता लेंगे आसानी से। पहले एस का मतलब होता है सीरी, जापानीज वर्ड है, उसका मतलब होता है सॉर्टिंग आउट, यानी कई सारी चीज़ें रखी तो उनको सॉर्ट आउट करो, सेम सेम चीज़ों को एक साथ रखो।
अगला होता है सीटॉन, इसका मतलब होता है साइन, यानी चीज़ें जो हो ये बेसिकली आपके वर्क प्लेस से रिलेटेड है। जो भी चीज़ें हों work place in the sense आपकी जो स्टडी टेबल है ये उस पर भी लागू होता है, ठीक है। साइन मतलब क्या होता है, जो भी चीज़ें हों साफ़ सुथरी होनी चाहिए, उन पर डस्ट या कोई भी चीज़ जमा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये होता है दूसरा एस। तीसरा एस है आपका सीसो। सीसो का मतलब होता है सेट इन ऑर्डर। अब सेट इन ऑर्डर का मतलब होता है जो भी चीज़ें हों ऑर्डर में हों, ठीक है। अगर कुछ आ, साइज की चीज़ जैसे नट बोल्ट है तो छोटी साइज एक साइज़ का एक साथ हो, फिर उसके बाद उसके बाद उसके बाद इस ऑर्डर में हो। सेम आपकी जो बुक्स हो, सबसे बड़ी बुक नीचे हो, उसके ऊपर कोई बुक हो, कॉपी का अलग एक रैक बना हो, इस टाइप की पेन अलग से रखी गई हो, मतलब चीज़ें आपकी ऑर्डर में रहनी चाहिए। अगला होता है सिकेत्सु, यानी इसका मतलब होता है स्टैंडर्डाइज। चीज़ों को क्या करना, स्टैंडर्डाइज कर देना, इवन प्लेस को स्टैंडर्डाइज कर देना कि ये बुक अगर यहीं पे हम रखते हैं तो यहीं पे रहेगी। सेम वर्कशॉप में ये टूल अगर यहाँ से लिया तो हम यहीं रखेंगे। टूल्स का भी अपना स्टैंडर्ड होना चाहिए, चीज़ों को क्या करना, स्टैंडर्डाइज कर देना। अगला होता है सित्सुके, इसका मतलब होता है सस्टेन। चीज़ें जो आपने कर ली अब उन्हें सस्टेन करिए, उसमें कमी नहीं आनी चाहिए, गिरावट नहीं आनी चाहिए, बल्कि उसमें इम्प्रूवमेंट हो सकता है। तो ये हो गया आपका फाइव एस। अब सेरी का मतलब क्या हो गया आपका, सॉर्टिंग आउट, यानी सुलझाना, अलग अलग करना, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन वन एट्टी वन। वीडियो कैसी लगती है आप लोग कमेंट कीजिएगा, एंड आपका लाइक हमें बताता है कि वीडियो अच्छी है या बुरी है, एंड सेम यूट्यूब को भी पता चलता है कि वीडियो अच्छी होगी तो लाइक ज़्यादा आएंगे तो और ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी वीडियो। तो लाइक बटन नहीं प्रेस किया तो फिर से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं बीच में प्रेस कर लीजिएगा, एंड सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। What the function of histogram in quality tools, आपको tech study ITI Telegram channel पे इसका हम पीडीएफ भी प्रोवाइड जरूर करेंगे, वहाँ पे आप लोग जुड़ जाइएगा, चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब यहाँ पे है फंक्शन क्या है हिस्टोग्राम का क्वालिटी टूल्स में, narrow down the problem area, यानी समस्या क्षेत्र को क्या करता है, कम कर देता है। इफेक्ट ऑफ डिस्क्रीट कॉजेज, असतत कारणों का प्रभाव है। इंडिकेट शेप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, यानी वितरण के आकार को दर्शाता है, या एक्सेस फैक्टर्स ऑफ प्रॉब्लम, यानी समस्या के कारकों का आकलन आकलन करता है। तो हिस्टोग्राम क्या है पहले यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पे दिख गया आपको हिस्टोग्राम, ये है हिस्टोग्राम क्वालिटी टूल्स। यहाँ देखिए फ्रीक्वेंसी यानी प्रॉब्लम कितनी बार कब आ रही है। यहाँ पे है क्लास का इंटरवल, यानी किस इंटरवल में प्रॉब्लम कितनी बार आ रही है। तो इसने एक शेप में रिप्रेजेंट कर दिया, किस टाइम पे प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है उस पर आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। तो इसे हम क्या कहेंगे, option C indicates shape of distribution, यानी वितरण के आकार को दर्शाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 182 है, what is the last step in ISO 9001 registration. ये ISO 9001 पंजीकरण में अंतिम चरण क्या होता है? करेक्टिव एंड प्रिवेंटिव एक्शन यानी निवारक और निरोधक कार्रवाई, इंटरनल ऑडिट यानी आंतरिक ऑडिट करना, management review meeting, management review की मीटिंग यानी समीक्षा बैठक करना, या सर्टिफिकेशन एंड ऑडिट। तो किसी भी स्टैंडर्डाइजेशन या स्टैंडर्ड जो होता है उसका रजिस्ट्रेशन के बाद, ठीक है, लास्ट स्टेप रजिस्ट्रेशन आप कर लेते हैं, उस सबसे लास्ट स्टेप जो होता है क्या होता है, सर्टिफिकेशन एंड ऑडिट। ठीक है, क्या होगा, ऑप्शन डी सर्टिफिकेशन होगा आपका, प्रमाणन होगा, एंड ऑडिट यानी परीक्षा या ऑडिट मीन्स कह सकते हैं आप इंस्पेक्शन या लेखा। ठीक है, अगला question most important, what is the name used for word waste. अपशिष्ट शब्द के लिए प्रयुक्त नाम है। अब यहाँ पे जापानीज़ का एक टोयोटा मॉडल था जिसे थ्री एम कहते हैं, टोयोटा का थ्री एम। टोयोटा की आप लोगों ने गाड़ी सुनी होगी। तो जो टोयोटा इंडस्ट्री है उनका आज भी वर्क कल्चर इतना फेमस है उसको आज तक कोई अडाप्ट नहीं कर पाया है। तो इन्हीं टोयोटा के थ्री एम मॉडल में तीन एम थे। पहले एम का नाम होता है मुदा, जिसे हम कहते हैं वेस्ट, ठीक है। दूसरा एम होता है मुरा, जिसे हम कहते हैं फ्लक्चुएशन, एंड तीसरा एम होता है आपका मुरी, जिसे कहते हैं ओवरबर्डन, ठीक है। तो इस चीज़ को ऑप्टिमाइज़ करना होता है, किसी भी वर्क प्लेस पे ना तो वेस्ट होना चाहिए, ना ही फ्लक्चुएशंस वहाँ होने चाहिए, ठीक है, एंड ना ही वहाँ पे ओवरबर्डन किसी मशीन या किसी वर्क, आ, वर्क स्टेशन या किसी वर्कर पे होना चाहिए। तो उसी को लेके एक थ्री एम मॉडल बनाया गया था, जिसमें तीनों एम यहाँ पे दिख गए आपको। मुदा मतलब क्या हुआ, वेस्ट, मुरा मतलब फ्लक्चुएशन एंड मुरी मतलब ओवरबर्डन। उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पे क्लियरिटी आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट रहता तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम कमेंट सेक्शन में भी आपका वो डाउट जरूर क्लियर करेंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन आपको जो भारत स्किल निमी का क्वेश्चन बैंक है उसमें भी गलत मिल रहा है, जो बाकी जगहों पे आपको पीडीएफ मिले होंगे उसमें भी आपको ये क्वेश्चन गलत ही मिला होगा जहाँ तक मुझे पता है। अगर किसी को ये सही क्वेश्चन मिला है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। यहाँ पे question which formula is correct to quantify the quality, यानी क्वालिटी जो है उसे क्वांटिफाई करने के लिए, मापने के लिए कौन सा सूत्र सही है। ऑप्शन क्या है देखिए, Q is equal to P upon Q, Q is equal to Q upon E, E is equal to E upon P, या P is equal to Q upon P. तो यहाँ पे जितने ऑप्शन हैं ना ये सारे गलत हैं, इसमें कोई भी सही नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे अब सही कौन सा है, तो सही ऑप्शन हम आपके लिए ले आते हैं। ये चार ऑप्शन अगर आएंगे तो इसमें आप बता सकते हैं कौन सा सही है। तो इसमें जो सही आंसर वो है आपका Q is equal to P upon E. देखिए यहाँ पे Q जो है क्या है, Q है आपकी क्वालिटी, अब आपको क्वालिटी को क्वांटिफाई करना है। P जो है आपका क्या है, P है आपका परफॉर्मेंस, क्या है परफॉर्मेंस, एंड E है आपका एक्सपेक्टेशन, क्या है एक्सपेक्टेशन, ठीक। तो क्वालिटी जो होती है वो क्या होती है, performance upon expectation. Just like आपकी कोई एक्सपेक्टेशन है किसी प्रोडक्ट से, बट वो उस तरह परफॉर्म नहीं किया तो आप क्या बोलेंगे, उसकी क्वालिटी ख़राब आएगी। मान लीजिए किसी प्रोडक्ट से आपकी उम्मीद थी कि ये दस साल चलेगा एंड वो पाँच ही साल चला, तो क्या हो गई उसकी, ये परफॉर्मेंस दस साल एक्सपेक्टेड थी, पाँच ही साल चला, तो क्वालिटी उसकी कितनी आ गई, आधी, मतलब वो अपनी क्वालिटी का आधा ही परफॉर्म कर पाया। तो Q is equal to P upon E option यहाँ पे सही होगा। अब उम्मीद करते हैं आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन सही तरीके से आए। इस तरह से आएगा तो आपको फिर यही टिक करना है, क्योंकि यही भारत स्किल निमी में सही बताया गया, जबकि ये क्वेश्चन सही नहीं है। समझ आ गया होगा आपको। आगे बढ़ें। Question number 185 by which one is not a basic tool used in quality circle. Quality circle में कौन सा एक बेसिक टूल नहीं है? Histogram, Pareto chart, check sheet. अभी हमने सातों टूल बताए थे, सातों में तीनों तो पक्का आ गया। टॉर्क रेंच, तो जो टॉर्क रेंच है ये क्वालिटी सर्कल का कोई बेसिक टूल नहीं है, ये एक मैकेनिकल टूल है टॉर्क रेंच जो है। ठीक है, अगली तरफ चलें। Question 186, which one is not the certified ISO standards. कौन सा इसमें प्रमाणित आईएसओ मानक नहीं है? ISO 9010, ISO 9001, 9002 and 9003। तो ये तीनों आपके आईएसओ के प्रमाणित मानक हैं, ये आपका मानक नहीं है प्रमाणित। ऑप्शन ए ISO 9010। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is not the characteristics of quality. निम्नलिखित में से कौन सा गुणवत्ता का लक्षण नहीं है? क्वालिटी कंट्रोल यानी गुणवत्ता का नियंत्रण, क्वालिटी ऑफ डिजाइन यानी डिजाइन की गुणवत्ता, क्वालिटी ऑफ एश्योरेंस यानी आश्वासन की गुणवत्ता, या क्वालिटी ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस गैर अनुरूपता की गुणवत्ता। तो इसमें गुणवत्ता का लक्षण, क्वालिटी कंट्रोल भी उसका लक्षण है, क्वालिटी ऑफ डिजाइन भी उसका लक्षण है, क्वालिटी ऑफ एश्योरेंस आप किसी को एश्योर कर रहे हैं वो भी एक उसका लक्षण है, but quality of non conformance यानी गैर अनुरूपता की गुणवत्ता ये उसका लक्षण नहीं है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which statement of quality was stated by quality guru doctor J M Juran. गुणवत्ता गुरु एक क्वालिटी के गुरु थे आप कह सकते हैं। डॉक्टर जे एम जुरान ने गुणवत्ता का कौन सा कथन कहा था? क्वालिटी शुड बी एम्ड यानी गुणवत्ता का लक्ष्य होना चाहिए। Quality is fitness for use, गुणवत्ता उपयोग के लिए फिटनेस है। Quality is value for money यानी गुणवत्ता पैसे के लिए मूल्य है, या quality is conformance to requirement, quality या गुणवत्ता आवश्यकता के अनुरूप है। तो जो जे एम जुरान का कथन था वो ये था कि तो यहाँ पे आपका option B quality is fitness for use यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। ये इसमें स्लाइड में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई थी, बार बार मैं इस पर इसको आंसर आपका कर रहा था, बट कई बार इस पर आ जाता था या इस पर आ जाता था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो गया B, quality is fitness for use. ये जे एम जुरान जी का कथन था। हो गए आपके 188 क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे आपके टोटल हैं 188 क्वेश्चन। इन्हीं 188 में से आपके यहाँ आएंगे टोटल 25 क्वेश्चन जो कि होंगे 50 नंबर के। एंड हम आपसे अब यही उम्मीद करेंगे इतना करवाने के बाद कि आप 25 के 25 क्वेश्चन सही करके 50 नंबर Employability Skills में लाइए। अगर अभी यहाँ तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो आप येस या नो बताइएगा, क्या आप 50 नंबर लाने के लिए खुद को तैयार कर चुके हैं? अगर अभी नहीं कर चुके हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है दसों पार्ट का, उसको भी देखिए, ग्यारहवां पार्ट रिपीट करके देखिए। बट हमें आपसे अब 50 नंबर्स चाहिए, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आते हैं बोनस क्वेश्चन की तरफ। बोनस क्वेश्चन इस बार थोड़ा सा टफ रखा हमने, बट उम्मीद है कि आप लोग स्मार्ट हैं, ज़रूर इसका आंसर करेंगे सही तरीके से।
क्वेश्चन है, as per factories act 1948 canteen should be provided in the factory if workers are more than. कारखाना अधिनियम 1948 के अनुसार कारखाने में कैंटीन की व्यवस्था की जानी चाहिए यदि श्रमिक से अधिक हैं, 100 से अधिक हैं, 250 से अधिक हैं, 500 से अधिक हैं या 1000 से अधिक हैं। कौन सा ऑप्शन सही है उसके साथ आंसर भी आप लोग टाइप करके ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। एंड वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much. कल से आपकी Workshop calculation 1st year की क्लास शुरू हो जाएगी, तैयार हो जाइए आप लोग सभी लोग। Thank you very much.